हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। आज बात करेंगे कि पैंक्रियाटाइटिस के पेशेंट को क्या खाना है और क्या नहीं खाना है। पैंक्रियाटाइटिस एक ऐसी बीमारी है जिसमें खाने का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। खाना एक तरीके से इलाज जैसा काम करता है। पैंक्रियाज का जो मेन काम होता है खाने का डाइजेशन करना, चाहे प्रोटीन का हो, चाहे फैट का हो या कार्बोहाइड्रेट का। इसमें जैसे कि अमाइलेज, लाइपेज, इलास्टेज, ट्रिप्सिन, इस तरह के एंजाइम निकलते हैं जो खाने को डाइजेस्ट करते हैं। और इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट इसमें हार्मोन निकलता है इंसुलिन, जो शुगर की मात्रा को नियंत्रित करता है। डायबिटीज़ नहीं हो इसके लिए पैंक्रियाज काम करता है। तो पैंक्रियाटाइटिस के पेशेंट में चूँकि इन्फ्लेमेशन हो जाता है, उसलिए पैंक्रियाज को हमें रिस्क देने की ज़रूरत होती है। अक्यूट पैंक्रियाटाइटिस में हमेशा जब भी पैंक्रियाटाइटिस सस्पेक्टेड रहता है तुरंत खाना बंद करना है। नील ओरली ये एडवाइस करा जाता है कि मुंह से खाना पीना बिल्कुल बंद कर दो, क्योंकि जो पैंक्रियाज है, जो अग्नाशय है, उसको हमें रिस्क देना होता है। फिर धीरे धीरे जब इम्प्रूव होती है कंडीशन, उस केसेस में पहले पानी दिया जाता है, फिर खाना लिक्विड के फॉर्म में जैसे कि जूस है या सूप है, इस रूप में दिया जाता है। फिर धीरे धीरे सॉलिड डाइट पे आ जाता है, उसमें भी सॉलिड ऐसी डाइट जो आसानी से डाइजेस्ट हो जाए। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस के पेशेंट है उसमें भी इसी तरीके का हमें ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। बेसिकली जो पैंक्रियाटाइटिस के जो पेशेंट है उसको low fat low sugar diet दिया जाता है ताकि पैंक्रियाज को ज़्यादा काम करना ना पड़े। तो ऐसे खाना जिसमें चिकनाई कम हो या ऐसा खाना जिसमें मिठास कम हो, ये वाला देना है। ये चीज़ आपको हमेशा याद रखना है। पैंक्रियाटाइटिस अगर किसी को अक्यूट पैंक्रियाटाइटिस है और वो क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस में ना बदले या पैंक्रियाज का इन्फेक्शन आगे ना दोबारा से रिपीट हो, पैंक्रियाज का इन्फेक्शन ना बढ़े, इसके लिए आपको खाने पे स्पेशली ध्यान देने की ज़रूरत होगी। जितने भी पैंक्रियाटाइटिस के पेशेंट वो समझ लें कि खाने का चुनाव बहुत इंपॉर्टेंट है। अब कैसे खाना हमें खाना है या किस टाइप का खाना खाना है, तो पैंक्रियाटाइटिस में हमेशा ये सलाह दी जाती है कि पाँच से छः बार खाना खाएं, लेकिन कम कम खाएं और ऐसे खाना जिसमें चिकनाई या जिसमें शक्कर ज़्यादा होती है वो चीज़ें नहीं खानी है। तो किस तरीके का खाना खाना चाहिए? ऐसे खाना खाना चाहिए जिसमें प्रोटीन हो, जिसके अंदर विटामिन्स हो, जिसके अंदर मिनरल्स हो और जो हेल्दी बैलेंस हो, मतलब कि कार्बोहाइड्रेट का और जो अच्छा वाला फैट है उसका बैलेंस हो। तो ज़्यादा सलाद की खाने की सलाह रहती है, ज़्यादा फ्रूट्स खाएं आप, वेजिटेबल अलग अलग तरह की सब्जियां बहुत सारी सीज़न के हिसाब से आती हैं, जैसे कि लौकी है, कद्दू है या चौलाई है, परवल है, बैगन है, भिंडी है, जितनी भी तरह की सब्जियां हैं सारी खा सकते हैं, क्योंकि सब्जियों के अंदर फाइबर होता है, मिनरल्स होता है, विटामिन्स होता है और कम कैलोरी होती है, न्यूट्रिशन बहुत होता है, कैलोरी बहुत कम होती है।
फाइबर बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है pancreatitis के पेशेंट में, क्योंकि pancreatitis का जो मेन समस्या है कारण में कोलेस्ट्रॉल और लिपिड का बढ़ना भी है, और उस केसेस में ये फाइबर युक्त खाना बड़ा अच्छे से काम करता है। इसके अलावा आपको जो अनाज है जैसे कि गेहूँ है या चावल है, जौ, रागी, बाजरा, दूसरे भी मिलेट्स हैं, ये सारे खाने हैं, इनके अंदर कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट और फाइबर होता है। तो हमारे घर में जो अनाज हम लोग यूज करते हैं उसको लेना। इसके अलावा दालें हैं, दालें किसी भी तरह की हो सकती हैं, चने की, उड़द की, अरहर की, मसूर की, मूंग की, सारी दालें खाई जा सकती हैं। जो बीन्स हैं वो बड़ी अच्छी होती है, बीन्स के अंदर फाइबर प्रोटीन होता है, दालों के अंदर फाइबर प्रोटीन होता है। जो अनाज है उसके अंदर कार्बोहाइड्रेट मिल जाएगा, सब्जियां हैं उनके अंदर मिनरल्स, विटामिन ये सब मिलेगा, पानी मिलेगा सलाद के अंदर। और पानी खूब सारा पीना है, चार से पाँच लीटर पानी पीना है, क्योंकि pancreatitis के पेशेंट में डिहाइड्रेशन का भी होना एक बड़ी समस्या होती है। तो खाने का चुनाव आपको इस तरीके से करना है, जो खाना होना चाहिए वो बिल्कुल हल्का और अच्छे से पच जाए ऐसा खाना होना चाहिए। तो आप जैसे कि दलिया होती है वो अच्छी होती है, या खिचड़ी है वो ले सकते हैं। खिचड़ी में कोई अनाज और दाल का कॉम्बिनेशन है या दाल का पानी ले सकते हैं। जो डेयरी प्रोडक्ट की बात करें, जो दूध से संबंधित चीज़ें हैं, दूध से बनने वाली, उसमें फैट नहीं होना चाहिए। तो अगर आप दूध पी रहे हैं तो लो फैट दूध होना चाहिए, मतलब क्रीम या वसा या चर्बी निकाली गई हो ऐसा बाज़ार में दूध आता है, या घर में भी ऐसा किया जा सकता है। इसके अलावा जो छाछ होती है जिसको हम लोग मट्ठा बोलते हैं, बटर मिल्क बोलते हैं, वो ले सकते हैं। बाकी दही नहीं ले सकते या घी नहीं खा सकते। जो चीज़ है ये सारी प्रतिबंधित रहती है, क्योंकि इसके अंदर फैट रहेगा और फैट का डाइजेशन हो नहीं पाता है pancreatitis में, इसलिए प्रॉब्लम आती है। जो चिकन की बात करें, मटन की बात करें या जो मांस मछली की बात करें, उसमें हमेशा यह ध्यान रखें कि रेड मीट नहीं ले सकते या जो नॉन वेज है उसको ज़्यादा तला मसाले वाला नहीं खा सकते हैं। जो चिकन है या जो फिश है उसको बिना ऑयल के खा सकते हैं, भुना हुआ आप उसको यूज कर सकते हैं। तो मोटा मोटा जो pancreatitis के पेशेंट रहते हैं उसको नॉन वेज अवॉइड ही करना चाहिए, नहीं खाएं तो ही बेहतर है। और जो चीज़ें अवॉइड करनी उसमें शुगरी ड्रिंक्स है। शुगरी ड्रिंक्स में बहुत अलग अलग तरह के मार्केट में Coca Cola, Pepsi, Fanta, Mirinda इस तरह की चीज़ें आती हैं, या जैसे कि शरबत है या मिठाइयाँ हैं अलग अलग तरह की, चॉकलेट है, पेस्ट्री है, इस तरह के जो शुगरी आइटम है वो भी नहीं लेना है। और जो फ्राई आइटम की बात करें जैसे कि पिज़्ज़ा है, बर्गर है, चाइनीज़ आइटम है, समोसे हैं, कचौरियाँ हैं, पकौड़ियाँ हैं, जो जो तले जाते हैं और जिसके अंदर ज़्यादा नमक होता है वो अवॉइड करना है। वो pancreatitis के पेशेंट को नहीं खाना है, क्योंकि पैंक्रियाज के ऊपर ज़्यादा लोड पड़ेगा, उसको ज़्यादा एंजाइम सिक्रीट करना पड़ेगा। और पैंक्रियाटाइटिस होती इसलिए है कि उसका एंजाइम ज़्यादा सिक्रीट है, इस कारण से इन्फ्लेमेशन हो गया है। तो इन बातों को आपको ध्यान रखना है। तो ये बातें हैं जो पैंक्रियाटाइटिस के पेशेंट में क्या खाना है, नहीं खाना है, उसके बारे में जानकारी है। अगर जैसे मैं कुछ चीज़ों के नाम बता देता हूँ जिसको आपको खा सकते हैं, तो जैसे कि रोस्टेड चना है, राजमा है, खा सकते हैं, या इंडिया में जितनी तरह की दालें आती हैं सारी दालें खाई जा सकती हैं, सब्जियां हैं, कोकोनट वाटर है, जो फ्रूट्स हैं जैसे कि अनार है, अंगूर है, संतरा है, सारे तरह के फ्रूट्स खाए जाते हैं क्योंकि उसके अंदर ज़्यादा ऑयल होता नहीं है और बिना फैट के दूध ले सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें हैं जो खाई जा सकती हैं। जो तली भुनी चीज़ें हैं वो नहीं खानी है। खाना कम कम खाना है, आसानी से पच जाए, खूब सारा पानी पीना है, खाना थोड़ा थोड़ा खाना है। और अगर किसी को क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस हो जाती है, जो क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस में पैंक्रियाज सिकुड़ जाता है, उसका साइज छोटा हो जाता है, वो डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट नहीं कर पाता, इंसुलिन का लेवल कम होने लगता है। उस केसेस में फिर ज़्यादा सावधानी की ज़रूरत पड़ती है। कई बार जो एंजाइम्स होते हैं, डाइजेस्टिव एंजाइम का सपोर्ट लेना पड़ता है या डायबिटीज़ की दवाई लेनी पड़ती है। कई बार मिनरल्स हैं, मल्टीविटामिन्स हैं, इन सब का भी कई बार सपोर्ट लेना पड़ता है क्योंकि अच्छे से ये एब्जॉर्ब नहीं हो पाते हैं। स्पेशली जो फैट सॉल्युबल विटामिन है उसमें अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं कर पाता है। हड्डियाँ कमज़ोर होने लगती हैं, मांसपेशियाँ कमज़ोर होने लगती हैं, वज़न कम होने लगता है। तो क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस में पेशेंट को अलग तरह की समस्या आने लगती है। तो खाने का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है पैंक्रियाटाइटिस के पेशेंट में, चाहे अक्यूट हो, अक्यूट जल्दी से हील हो, जल्दी से ठीक हो, इसके लिए भी खाने का रोल है। अक्यूट पैंक्रियाटाइटिस क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस में कन्वर्ट ना हो, इसके लिए भी खाने का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। और क्रोनिक पैंक्रियाटाइटिस के पेशेंट में भी खाने का बड़ा रोल है क्योंकि इसमें फ़ैट का इंडाइजेशन होना, इंसुलिन का ना निकलना, डायबिटीज़ का हो जाना, इस तरह की समस्याएं आती रहती हैं। तो शरीर में से फ़ैट को कम करना है, लिपिड को कम करना है, कोलेस्ट्रॉल कम करना है और प्रोटीन लेना है, फाइबर लेना है, मल्टीविटामिन्स होने चाहिए। तो इस तरीके से खाने का हमें चुनाव करना है। तो I hope कि पैंक्रियाटाइटिस के पेशेंट को क्या खाना है एक आपको रफ गाइड मिला होगा।